नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel S K agriculture में। आज की इस वीडियो में ना किसान भाइयों हम बात करने वाले हैं कि सभी प्रकार के गेहूं, चाहे आपके पूसा तेजस गेहूं हो, चाहे श्री राम कंपनी के गेहूं हो, चाहे और भी अदर कंपनी के गेहूं हो आपके पास आपने लगा रखे हो, तो इनमें ना कल ही हमको कुछ किसान भाइयों के कमेंट मिल रहे थे, हमारा जो ग्रुप है उसमें भी किसान भाई बता रहे थे, पूछ रहे थे कि इनमें जो है ना बिल्कुल जो करेक्ट टाइम होता है आखिरी पानी लगाने का वो क्या होता है। क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि अगर हम लेट पानी लगाते हैं तो गेहूं के दाने पर सफ़ेद सफ़ेद दाग आ जाते हैं, तो वो थोड़ा दागी माल की गिनती में आ जाता है, तो मंडी भाव भी डाउन हो जाता है। थोड़ा जल्दी पानी लगाकर छोड़ देते हैं तो गेहूं का जो दाना है ना वो थोड़ा सिकुड़ जाता है। तो वो कौन सा वो करेक्ट टाइम होता है जिस टाइम पर हमको गेहूं का आखिरी पानी लगाकर छोड़ देना चाहिए ताकि गेहूं का दाना भी ख़राब ना हो और सिकुड़े भी ना। तो कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर दबा देना ताकि आगे भी आपको खेती से संबंधित तमाम प्रकार की वीडियो देखने को मिलती रहे। देखिए किसान भाइयों, जब तक आपके गेहूं का रंग हरा है, बिल्कुल हरा है, तब तक तो उनको पानी लगाना बंद नहीं करना है, टाइम टू टाइम पानी लगाते रहना है। लेकिन आपने देखा होगा, आपको पता ही होगा कि जब गेहूं का दाना भराव होता है उस टाइम पर गेहूं की जो बालियां हैं और गेहूं के जो ऊपर के जो साल होते, जो वो बाली के ऊपर जो हल्के हल्के साल होते हैं, हम उनको ऐसे बोलते हैं, आप अलग वर्ड यूज़ करते हो तो आप समझ जाना। उनका रंग जो है ना वो धीरे धीरे फिर हरे कलर से हल्का सुनहरा होने लगता है, यानी कि गोल्डन ब्राउन की तरफ जाता है, वो हल्का हल्का कलर चेंज होता है। तो उसको अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। लेकिन जब वो कलर उस प्रकार से हल्का सुनहरा होना शुरू हो जाए, उसी टाइम पर गेहूं का जो दाना होता है ना वो हल्का फुल्का खाने लायक हो जाता है। हम देखते हम खेतों पर खाते हैं ना, जो बालियां हैं उनको तोड़कर और हाँ हम जो है उनको पकाते हैं खेत पर ही और उनको खाते हैं, वो खाने लायक जब हो जाता है उस टाइम पर बाली का रंग भी जो है सुनहरा होता है। तो उस टाइम पर अगर हम हमारी फसल को आखिरी पानी लगाते हैं तो वो एक करेक्ट टाइम होता है। वो ना तो जल्दी आता है ना लेट आता है, क्योंकि उस टाइम पर अगर हम पानी लगाते हैं तो वो जो गेहूं है ना आने वाले दस बारह दिनों में पक कर तैयार होने वाली स्टेज पर होते हैं। तो उस टाइम पर पानी लगाने से क्या होता है कि दस पंद्रह दिनों में वो नमी भी सूख जाती है, दाना भी अच्छे से पक जाता है। और अगर हम बिल्कुल हरा कलर है उस टाइम पर पानी लगाकर छोड़ देते हैं तो दाना सिकुड़ जाता है, क्योंकि वो पकता नहीं है। तो ये एक करेक्ट टाइम है, इस समय पर अपनी गेहूं की फसल को पानी लगाइए। जब उनका कलर जो है चेंज होना लगे उस टाइम पर पानी लगाइए तो दागी माल भी नहीं बनेगा और दाना सिकुड़ेगा भी नहीं। तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।